Hello everyone, welcome to my channel. आज की वीडियो में हम लोग देखेंगे कि हम गर्मी की सब्जियों के लिए मिट्टी की तैयारी बहुत ही आसान तरीके से बिना किसी झंझट के कैसे कर सकते हैं और बेसिकली मैं कैसे करती हूँ वो मैं आपके साथ शेयर करूँगी। तो अभी तो जनवरी का महीना चल रहा है और काफ़ी ठंड है और गर्मी की सब्जियाँ हम लोग लगाते हैं जब टेम्परेचर बढ़ने लगता है, मतलब फरवरी लास्ट वीक में या फिर मार्च के फर्स्ट वीक में हम लोग गर्मियों की सब्जियों के सीड्स डालना शुरू कर देते हैं। लेकिन मिट्टी की तैयारी हम अभी से शुरू कर देंगे, थोड़ा सा पहले शुरू कर दो तो देखिए एक तो मिट्टी को सेट होने के लिए टाइम मिल जाता है और दूसरा एक साथ हमारे kitchen garden में बहुत सारा काम नहीं फैलता है। तो इसी कारण से मैं तो जैसे जैसे ठंड की सब्जियों से कंटेनर्स फ्री होते जाते हैं वैसे वैसे मैं उन्हें गर्मियों के लिए तैयार करना शुरू कर देती हूँ। तो इसमें पहला स्टेप है कंटेनर की मिट्टी को धूप दिखाना। जब एक सब्ज़ी हमारी पूरी हो जाती है उसके बाद जब हम नए सीज़न की सब्जियां लगाते हैं तो उससे पहले हमें कंटेनर की मिट्टी को अच्छी तरह से धूप दिखाना है। तो इसमें देखिए एक तो हम मिट्टी को पूरी तरह से छत पर पलट करके और उसे धूप दिखा सकते हैं कुछ दिनों के लिए, लेकिन मेरे लिए ये पॉसिबल नहीं है क्योंकि मेरे पास ज़्यादातर थर्माकोल के कंटेनर्स हैं और उसे मैं अगर पूरा पलटूंगी तो मेरे कंटेनर्स टूट जाएंगे और बहुत ज़्यादा देखिए ये पलटने वाला काम मैं करती नहीं हूँ, क्योंकि इस तरह से पलट करके मिट्टी को धूप दिखाना और वापस से कंटेनर्स को भरने में टाइम भी बहुत लगता है और काफ़ी सारा काम फैल जाता है और मुझे बहुत ज़्यादा गार्डनिंग के लिए वक्त नहीं मिलता है, इसलिए मैं इस तरह से नहीं करती, सिंपल तरीके से करती हूँ जिससे कि काम भी ना फैले और समय भी कम लगे। तो इसमें क्या करती हूँ मैं, पहले मैं कंटेनर को खाली कर लेती हूँ, जो मैंने पहले सब्जियाँ लगाई हैं उसकी जड़ें वगैरह बची हैं, जो भी घास फूस वगैरह है तो सारा कुछ निकाल करके आप बिल्कुल कंटेनर को खाली कर लीजिए। उसके बाद आप मिट्टी की अच्छी तरह से देखिए गुड़ाई करिए, जैसे इस कंटेनर में मैंने की है, इसमें मैंने मूली लगाई थी और देखिए मिट्टी को मैंने ये छः सात दिनों से मैंने इस कंटेनर को फ्री कर लिया है और मिट्टी देखिए इसकी अच्छी तरह से सूख चुकी है। और मिट्टी को धूप दिखाना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि पिछली बार जब हमने इसमें फसल लगाई थी तो लगातार वाटरिंग की है और लंबे समय तक मिट्टी गीली थी और पौधे लगे होने की वजह से जड़ें वगैरह कभी-कभी अंदर रह जाती हैं और उसकी वजह से मिट्टी में फंगस होने की पॉसिबिलिटीज़ रहती हैं, इसलिए मिट्टी को धूप दिखाना ज़रूरी है ताकि मिट्टी अच्छी तरह से क्लीन हो जाए। तो बस जब आपने मिट्टी को सात आठ दिन धूप दिखा लिया उसके बाद आपको सिंपली ये करना है कि जो भी आपके किचन से वेस्ट निकल रहा है, जो सब्जियों के फलों के छिलके निकल रहे हैं, वो आपको इस मिट्टी में मिलाते जाना है और जो गार्डन वेस्ट में निकल रहा है, मतलब जो सूखे पत्ते वगैरह मिल निकल रहे हैं वो आपको डालना है। आप जो फ्रेश लीव्स हैं वो भी डाल सकते हैं। तो इन्हें आपको मिट्टी में देखिए इस तरह से ऊपर नीचे करके अच्छी तरह से मिला देना है और ध्यान रखना है कि बहुत ज़्यादा बड़े-बड़े टुकड़े, बड़ी-बड़ी टहनियाँ वगैरह हम नहीं डालेंगे, थोड़े छोटे-छोटे टुकड़े डाल रहे डालेंगे क्योंकि देखिए हम हम इसे मिट्टी के नीचे दबा नहीं रहे हैं, हम इसे मिट्टी में मिला रहे हैं।
जब मैं नया कंटेनर तैयार करती हूँ तो मैं नीचे की साइड बॉटम में बड़े बड़े टुकड़े भी बड़े बड़े प्लांट्स पूरे के पूरे निकाल करके दबा देती हूँ, क्योंकि उसका प्रोसेस थोड़ा सा अलग होता है, उसमें ऊपर मिट्टी का प्रेशर पड़ता है और बार बार हमें ऊपर नीचे नहीं करना है और धीरे धीरे वो डिकम्पोज हो जाता है। लेकिन इसमें हम ऐसा नहीं कर रहे हैं, इसमें हम मिट्टी के ऊपर की लेयर में मिला रहे हैं तो आपको बहुत ज़्यादा बड़े पार्टिकल्स नहीं मिलाने हैं, सिर्फ छोटे छोटे आप टुकड़े मिलाइए। इसमें आप किसी भी तरह का ऑर्गेनिक मैटर डाल सकते हैं, जैसे कि सूखे पत्ते, सब्जियों के छिलके, चाय की सूखी पत्तियाँ, धान का भूसा, इस तरह की जो चीज़ें हैं वो आप इसमें बहुत आराम से मिला सकते हैं। और बस आपको इस तरह से मिला करके बीच बीच में हल्का हल्का आपको इसमें पानी देना है, मतलब मॉइस्चर बना रहना चाहिए, क्योंकि कंपोस्टिंग के लिए मॉइस्चर होना ज़रूरी है। तो जब भी आपको टाइम मिले आप हल्का हल्का पानी दे दें बस बीच में, और मिट्टी को आप इस तरह से ऊपर नीचे करते रहें। और बस अब मैं तीन चार दिनों तक ऐसे ही गीला और सूखा कचरा इसमें मैं डालती रहूँगी। बीच बीच में दो चार दिनों में जब मुझे टाइम मिलेगा मैं इसमें हल्का हल्का पानी छिड़क दूँगी और इस तरह से मिट्टी मिट्टी को ऊपर ऊपर नीचे करती रहूँगी और एक महीने के लिए मैं ऐसे ही इसे रहने दूँगी। तो जब हमारा गर्मियों की सब्जियों का लगाने का टाइम आएगा तब तक ये हमारा कंटेनर बिल्कुल रेडी हो जाएगा। इसके जो न्यूट्रिएंट्स हैं ये सारे मिट्टी में आ जाएँगे। और देखिए ये जो सारी चीज़ें हमने इसमें डाली हैं वो पूरी तरह से डिकम्पोज होकर बिल्कुल मिट्टी की तरह नहीं बनेगा। ये ऊपर मतलब ये जो पार्टिकल्स है ये इसी तरह से दिखते रहेंगे कुछ कुछ। जो मेरे रेगुलर व्यूअर्स हैं उन्होंने अगर वीडियोस देखे हैं मेरे पिछले साल के तो उसमें भी मैंने इसी तरह से इसमें सब्जियां लगाई हैं और बहुत अच्छे रिज़ल्ट मिले थे। और इस बार भी जब मैं लगाऊंगी तो हमें किस तरह से उस समय बीज डालना है, कैसे पौध लगानी है इसमें, वो मैं आपके साथ शेयर करूंगी, क्योंकि कई लोगों को कन्फ्यूजन होता है कि ऊपर में अभी इस तरह से ये चीज़ें दिख रही हैं तो फंगस लग जाएगी, पौधे ख़राब हो जाएंगे, तो ऐसा कुछ नहीं होगा। मैं हर बार ऐसे ही करती हूँ, बिल्कुल सिंपल तरीके से, ऐसे ही बिना कोई टेंशन लिए, बस कूड़ा कचरा मिला करके ऐसे ही मैं मिट्टी तैयार करती हूँ और किसी तरह से कोई प्रॉब्लम नहीं आती है। जब मैं सीड्स डालूँगी, पौध वगैरह लगाऊंगी, तब भी मैं वीडियो बनाऊंगी, लेकिन अभी अगर आप चाहते हैं तो इस तरह से अपने कंटेनर्स की मिट्टी को रेडी कर सकते हैं। बहुत आसानी से हो जाता है, कोई रूल्स एंड रेगुलेशंस नहीं है। और बस अभी आपको इसमें किसी तरह की कोई खाद नहीं डालनी है, सिर्फ आपको वेस्ट ऑर्गेनिक मटेरियल मिलाना है। और इस बात का ध्यान रखना है कि जितनी ज़्यादा आप वैरायटी में चीज़ें मिलाएंगे, जितने आप अलग-अलग तरह की चीज़ें इसमें इनमें डालते जाएंगे कंटेनर्स में, उतनी ज़्यादा मिट्टी रिच होगी। अलग-अलग तरह के माइक्रो एंड मैक्रो न्यूट्रिएंट्स मिट्टी में आएंगे और हमारी मिट्टी बहुत न्यूट्रिएंट्स से भरपूर हो जाएगी और सभी तरह की कमी पौधों की वो पूरी कर देती है। तो और बाकी जो खाद वगैरह मिलाना है वो हम बाद में जब प्लांट्स लगाएंगे उस समय हम देखेंगे। तो उसके लिए मैं आपको अलग से वीडियो बनाऊँगी। अभी मैं आपको सिर्फ मिट्टी की तैयारी के लिए बता रही हूँ। तो बस अभी आप एक डेढ़ महीने पहले से ही शुरू कर दीजिए और बहुत सिंपल तरीका है, आपको कुछ नहीं करना है, सिर्फ धूप दिखानी है और मिट्टी में ये सारी चीज़ें जब टाइम मिले जैसे मिले सिर्फ मिलाते रहना है और हल्की सी नमी बनाए रखनी है, बिल्कुल सूखने नहीं देना है। और मैंने भी अपने kitchen garden में अभी यही काम शुरू कर दिया है। धीरे धीरे मैं सारे कंटेनर्स खाली करती जा रही हूँ और बस इसी तरह से वेस्ट मटेरियल मिलाती जा रही हूँ। तो मार्च फर्स्ट वीक तक मेरे सारे कंटेनर्स बिल्कुल रेडी हो जाएंगे और उस समय मेरा काम नहीं फैलेगा कि मिट्टी तैयार करनी है, ये करना है, वो करना है। मैंने अभी से स्टार्ट कर दिया है। और बस कुछ भी आपको मार्केट से ख़रीद कर नहीं लाना है, सिर्फ वेस्ट मटेरियल से ही आपके कंटेनर्स की मिट्टी तैयार हो जाएगी। तो बस थोड़ा सा पहले तैयारी शुरू कर दें तो बहुत आसानी से काम बन जाता है। और मैं तो हमेशा शॉर्टकट से ढूंढती रहती हूँ और वही मैं आपके साथ शेयर करती हूँ जो मैं खुद करती हूँ। तो अगर आपको भी मेरा तरीका पसंद आता है तो आप बिल्कुल फॉलो कर सकते हैं। तो बस आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.